नमस्कार, मैं ravish kumar. क्या वाकई आपका इस बात में विश्वास है, यकीन है कि मणिपुर की घटना पर प्रधानमंत्री को नहीं बोलना चाहिए? क्या आप इस बात पर भरोसा रखते हैं कि तीन महीने से वहां हिंसा हो रही है, प्रधानमंत्री मोदी ने मणिपुर नहीं जाकर बहुत अच्छा काम किया? आप खुद को प्रधानमंत्री की जगह रखकर देखिए, देश का एक राज्य चल रहा है, क्या आप लंबे समय तक चुप रह पाएंगे? कितनी मेहनत करनी पड़ जाएगी आपको चुप रहने के लिए? हर समय दूसरा बहाना ढूंढना पड़ेगा, दूसरे विषय की तलाश करनी होगी कि आज क्या करें कि लोग मणिपुर पर ना पूछें, ना बोलने की नौबत आए। प्रधानमंत्री मोदी को केवल अपनी नाकामी पर नहीं बोलना है। वे चाहते तो बोलने के नाम पर मणिपुर की जनता से शांति की अपील भी कर सकते थे, जो उन्होंने नहीं की। अगर इन सवालों पर आपको विश्वास है कि ये सवाल सही हैं और प्रधानमंत्री को बोलना चाहिए था, तब फिर आपको लोकसभा में उनके खिलाफ लाए गए अविश्वास प्रस्ताव को ध्यान से सुनना चाहिए। इस पर जितने भी लोग बोल रहे हैं उन सभी को। इन नौ वर्षों में प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ यह दूसरा अविश्वास प्रस्ताव है। अविश्वास प्रस्ताव पर तीन दिनों तक बहस चलेगी और 10 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जवाब देंगे। तृणमूल congress के प्रोफेसर सौगता रॉय ने जब कहा कि प्रधानमंत्री संसद नहीं आते हैं, इस पर उन्हें कहा गया कि प्रधानमंत्री के खिलाफ निजी आरोप ना लगाएं, प्रधानमंत्री सदन में नहीं आते हैं, यह निजी आरोप कैसे हो सकता है। आज बहस की शुरुआत congress के सांसद gauravgogoi ने की और सत्ता पक्ष की तरफ से पहला जवाब bjp के सांसद nishikantdubey ने दिया। आप भी nishikantdubey का भाषण लोकसभा की वेबसाइट से निकालकर पूरा पढ़िए और उनके भाषण का वीडियो भी सुनिए जो लोकसभा के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। यह सारी तस्वीरें मणिपुर की हैं जो तीन महीने से जल रहा है, जहां हथियार लूटे गए हैं, हत्याएं हुई हैं, बलात्कार की घटनाएं हुई हैं, हजारों लोगों का विस्थापन हुआ है। लेकिन bjp सांसद nishikantdubey के भाषण में मणिपुर का जिक्र इतना ही है कि वे विपक्ष की आलोचना करते समय मणिपुर का धन्यवाद करते हैं। क्या मणिपुर की यह हालत धन्यवाद योग्य है कि इसके बहाने विपक्ष के पुराने इतिहास को दोहराने का उन्हें मौका मिला? विपक्ष पर आरोप लगाने के लिए bjp सांसद nishikantdubey मणिपुर का धन्यवाद अदा करते हैं। क्या सांसद महोदय इन तस्वीरों को देखते हुए धन्यवाद कर रहे हैं, या फिर अपनी पार्टी की सरकार और केंद्र सरकार से सवाल करना चाहिए था कि ऐसे हालात क्यों हैं? nishikantdubey ने एक शब्द इस बात पर नहीं कहा कि प्रधानमंत्री मणिपुर क्यों नहीं गए, मणिपुर पर क्यों नहीं बोल रहे हैं या मणिपुर को लेकर क्या-क्या प्रयास कर रहे हैं। nishikantdubey अपनी सरकार के वर्तमान को भूल गए और congress की सरकार के समय के इतिहास को गिनाने लग गए कि कब-कब विपक्ष की सरकारें गिराई गईं।
एनसीपी की सांसद सुप्रिया सुले ने याद दिला दिया कि मोदी सरकार के नौ साल में नौ बार राज्य सरकारों को गिराया गया है। सुप्रिया सुले ने कहा कि अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मणिपुर, मेघालय, कर्नाटका, गोवा, मध्य प्रदेश, पुदुचेरी और महाराष्ट्र में सरकारें गिराई गई हैं। महाराष्ट्र में दो बार सरकार गिराई गई। सुप्रिया सुले शायद बताना भूल गई कि जब मोदी सरकार आई थी तब अरुणाचल प्रदेश और उत्तराखंड में सरकार बर्खास्त कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने दोनों मामलों में कहा कि अवैध रूप से सरकारें बर्खास्त की गई हैं। अगर congress ने सरकारें बर्खास्त कर गलत काम किया तो मोदी सरकार को दसवें साल में यह बताना चाहिए था कि कैसे उन्होंने सरकारें गिराने का खेल खत्म कर दिया। लेकिन आपने देखा कि congress के समय की इस गलती को मोदी सरकार ने खुलकर खेलना शुरू कर दिया। ऐसा लगता है कि मोदी सरकार विपक्ष के समय की करतूतों का पता करती रहती है ताकि वह अपनी करतूतों को सही ठहरा सके। जो बुरा हुआ उसे मिटाकर अच्छा नहीं करना है, जो बुरा हुआ है उससे और भी ज्यादा बुरा करना है। मोदी सरकार को नैनीताल हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पढ़ना चाहिए जो राष्ट्रपति शासन लगाने के मामले में आया था। तो हम ये बताना चाहते हैं कि bjp के सांसद nishikantdubey ने करीब आधा घंटा बोला, लेकिन उन्होंने मणिपुर का जिक्र ही नहीं किया। सिर्फ इतना किया कि मणिपुर का धन्यवाद अदा करते हैं। हम आपको एक तस्वीर दिखाना चाहते हैं। इसका संदर्भ इस बात से है कि nishikantdubey ने ही rahulgandhi पर तंज किया कि वे पहले बोलने नहीं आए, शायद देर से जागे होंगे। लेकिन nishikantdubey के ठीक एक लाइन पीछे bjp के मणिपुर से सांसद और राज्य मंत्री राजकुमार रंजन सिंह बैठे थे, जिनका घर भी इस हिंसा में जला दिया गया। उस वक्त रंजन सिंह ने बयान दिया था कि मणिपुर में कानून व्यवस्था ही नहीं है। राजकुमार रंजन सिंह इनर मणिपुर से bjp के सांसद हैं। जब nishikantdubey बोल रहे थे तब bjp के ही सांसद रंजन सिंह को कैसा लग रहा होगा। उनके राज्य की हिंसा को लेकर अविश्वास प्रस्ताव आया है। कायदे से वे बहस की शुरुआत कर सकते थे, करते तो अच्छा रहता, लेकिन मोदी सरकार ने झारखंड के गोड्डा के सांसद nishikantdubey को चुना। आउटर मणिपुर से सांसद हैं लोरहो एस फौज। फौज नगा पीपल्स फ्रंट के सांसद हैं, मगर एनडीए का ही हिस्सा हैं। अगर bjp और मोदी सरकार मणिपुर के इन दो सांसदों से ही अपना जवाब शुरू करती तो उनके मुख से सुनकर संतोष होता कि मणिपुर के लिए मोदी ने और उनकी सरकार ने इन तीन महीनों में क्या किया है। लेकिन मणिपुर का नाम लेकर nishikantdubey हर दल का इतिहास बताने लग गए। कभी बंगाल चले गए तो कभी तमिलनाडु। कब कौन बोलेगा यह पार्टियां तय करती हैं। हमारा सवाल है कि तीन दिनों तक अविश्वास प्रस्ताव पर बहस चलेगी, क्या सरकार मणिपुर से अपने दो सांसदों को बोलने देगी? यह इस वक्त का सबसे बड़ा सवाल है और आपको भी इन दो सांसदों पर नजर रखनी चाहिए कि ये क्या कहते हैं।
मणिपुर के सांसद जब बोलेंगे तब अपने राज्य के बारे में क्या बोलेंगे? क्या उन्हें बोलने दिया जाएगा कि राज्य में कानून व्यवस्था समाप्त हो गई है, जैसे कि वे मीडिया में बोल चुके हैं? क्या मणिपुर से सांसद रंजन सिंह और लोरहो एसफोज बोल पाएंगे कि स्वतंत्रता सेनानी की 80 साल की पत्नी को जलाकर मार दिया गया? स्वतंत्रता सेनानी के बेटे ने कहा था कि इस घटना पर प्रधानमंत्री क्या बोलेंगे? एक सैनिक ने कहा कि वह कारगिल में देश की रक्षा के लिए लड़ा, मगर भीड़ से अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर सका, जिसे भीड़ ने नंगा कर घुमाया था। मणिपुर की घटना को लेकर मिजोरम में हजारों लोगों ने मार्च निकाला और उसमें मिजोरम के मुख्यमंत्री और उनके तमाम मंत्री भी शामिल हुए। उस मार्च में मणिपुर के मुख्यमंत्री बीरेन सिंह के खिलाफ नारे लगाए गए। हमारा सवाल है कि मिजोरम से सांसद मिजो नेशनल फ्रंट के सी लाल सोरंगा को बोलने का मौका मिलेगा या नहीं? क्या वो बोलेंगे तो उनका भाषण विपक्ष के भाषणों से मेल खाएगा या nishikantdubey के भाषण से मेल खाएगा? अविश्वास प्रस्ताव असम के कालियाबोर से congress के सांसद gauravgogoi ने पेश किया, क्योंकि इसका नोटिस उन्होंने ही दिया था। आप nishikantdubey के साथ-साथ gauravgogoi का पूरा भाषण लोकसभा की वेबसाइट पर जाकर पढ़िए और संसद टीवी के यूट्यूब चैनल पर जाकर सुनिए। आप पाएंगे कि gauravgogoi के भाषण का ज्यादातर हिस्सा मणिपुर तक ही सीमित रहा और उसी से संबंधित रहा। उनके भाषण से आपको पता चलेगा कि वे मणिपुर को लेकर प्रधानमंत्री से क्यों सवाल कर रहे हैं, क्या सवाल कर रहे हैं। उनका जवाब देने आए nishikantdubey के जवाब का संबंध gauravgogoi के उठाए सवालों से था भी या नहीं, ये आप तय करें तो बेहतर रहेगा। gauravgogoi इंडिया अलायंस के उन सांसदों में शामिल हैं जो मणिपुर का दौरा करने गया था। gauravgogoi ने यही सवाल किया कि विपक्ष ने दौरा किया मगर प्रधानमंत्री मणिपुर का दौरा करने क्यों नहीं गए, सरकार ने प्रतिनिधिमंडल तक क्यों नहीं भेजा। गृहमंत्री amitshah मणिपुर गए, कहकर आए कि 15 दिन में फिर जाएंगे, मगर दोबारा नहीं गए। 5000 से ज्यादा हथियार लूटे गए, 35 पुलिस थानों पर हमला हुआ है। क्या यह राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला नहीं है? हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार क्या कर रहे हैं? gauravgogoi ने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री 80 दिनों तक चुप रहे और जब बोले तो केवल 30 सेकंड, उसके बाद फिर से चुप हो गए। उनकी तरफ से शांति की अपील नहीं की गई। सांसद gauravgogoi ने तीसरा सवाल रखा कि मुख्यमंत्री को क्यों नहीं बर्खास्त किया गया है। जब भी चुनाव आता है तब तो गुजरात, उत्तराखंड और त्रिपुरा के सीएम को बदल दिया जाता है, लेकिन बीरेन सिंह को बर्खास्त नहीं किया जाता है। पहाड़ पर एक वर्ग है तो वैली में एक दूसरा वर्ग रहने लगा है। जो सरकार एक इंडिया की बात करती थी उसने दो मणिपुर बना दिया।
तो ये जो घटनाएं मणिपुर में हो रही है, इसको ये हम ना समझे कि उत्तर पूर्वांचल के किसी कोने में हो रहा है, ये भारत में हो रहा है सर। अगर मणिपुर जल रहा है तो भारत जल रहा है, अगर मणिपुर में आग लगी है तो भारत में आग लगी है, अगर मणिपुर विभाजित हुआ है तो भारत विभाजित हुआ है। तो आज हम सिर्फ मणिपुर की बात नहीं कर रहे, हम भारत की बात कर रहे हैं।
सर, हमारी मांग स्पष्ट थी कि देश के मुखिया होने के नाते प्रधानमंत्री सदन में आए, अपनी बात रखे, अपनी संवेदना प्रकट करे और उस पर सारे पार्टी समर्थन दे और मणिपुर को एक संदेश जाए कि इस दुख की घड़ी में पूरा सदन मणिपुर के साथ है, हम मणिपुर में शांति चाहते हैं। यह हमारी अपेक्षा थी, यह हमारी अपेक्षा थी। लेकिन अफसोस की बात है कि ऐसा नहीं हुआ। प्रधानमंत्री महोदय ने एक मौन व्रत लिया कि सदन में ना लोकसभा में कुछ बोलेंगे, ना राज्यसभा में कुछ बोलेंगे। और इसीलिए अध्यक्ष महोदय, ये नौबत आनी पड़ी कि हम अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा प्रधानमंत्री मोदी जी का मौन व्रत हम तोड़ना चाहते हैं। सवाल दूसरा कि लगभग 80 दिन क्यों लगे प्रधानमंत्री मोदी जी को मणिपुर पे कुछ बोलने के लिए, और जब बोले तो सिर्फ 30 सेकंड के लिए बोले, और उसके पश्चात आज तक भी प्रधानमंत्री मोदी जी की तरफ से ना कोई संवेदना का शब्द, ना कोई शांति की याचना। मंत्री अब मंत्री मंडल बोल रहे हैं कि हम बोलेंगे, हम बोलेंगे। आप बोलें, आपको किसी ने नहीं रोका, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी एक प्रधानमंत्री होने के नाते उनके शब्दों में जो महत्व है वो किसी मंत्री के शब्दों में नहीं है। माफ कीजिएगा। प्रधानमंत्री मोदी जी अगर प्रधानमंत्री होने के नाते एक शांति की पहल करें, उस कदम में जो ताकत है वो किसी मंत्री या किसी सांसद में वो ताकत नहीं है।
मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह ने हिंसा की शुरुआत में कहा था कि ड्रग्स माफिया पर लगाम लगा रहे थे, इसलिए हिंसा भड़काई गई है। गौरव गोगोई ने विस्तार से बताया कि 2017 में जब वहां bjp की सरकार आई तब से लेकर 2023 तक अफीम की खेती में 50,000 एकड़ का विस्तार हुआ है। जंगलों को काटकर अफीम की खेती को बढ़ावा bjp की सरकार के समय मिला है। इंडियन फॉरेस्ट रिपोर्ट को कोट करते हुए गौरव गोगोई ने कहा कि 2 साल में जंगल का एरिया घट गया। गौरव गोगोई ने मणिपुर की आईपीएस अधिकारी के बयान का भी उदाहरण दिया कि जब उन्होंने ड्रग्स माफिया को पकड़ा तो मुख्यमंत्री की तरफ से दबाव आया कि उसे छोड़ दिया जाए। यह गौरव गोगोई का ही बयान है जिसे मैं कोट कर रहा हूं। गौरव कहते हैं कि मणिपुर के मुख्यमंत्री के कार्यालय से जब एक ड्रग माफिया के बड़े नेता को वहां की पुलिस ने पकड़ा तो मुख्यमंत्री के दफ्तर से फोन गया कि उस ड्रग्स के माफिया को रिहा करो।
और वो ड्रग का माफिया कौन था? वो ड्रग के माफिया आप ही के दल के ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का चेयरमैन था। वहां पर जब इटोचा सिंह को पकड़ा गया तो मुख्यमंत्री के दफ्तर से फोन गया कि उसे रिहा करो। ये इटोचा सिंह कौन है? वहां की राज्य सरकार के पीएचई मंत्री सुशिंद्रो के भाई हैं। आज ये राज्य सरकार ड्रग्स की बात करती है, ड्रग्स के साथ मुख्यमंत्री महोदय के दफ्तर का ताल्लुक है। ये बात मैं नहीं कर रहा हूं, वो पुलिस अफसर जिन्हें इनकी राज्य सरकार ने मेडल दिया वो आज ये बात कर रही हैं कि इसी सरकार ने मुझे मेडल दिया और यही ड्रग्स से जुड़े इनके दल के नेताओं को छोड़ने के लिए कह रही है। उन्होंने अपना मेडल वापस कर दिया राज्य सरकार को। ये gauravgogoi के बयान हैं। gauravgogoi के भाषण से पता चल रहा था कि मणिपुर में क्या हो रहा है। वहां से असम राइफल्स को हटाना पड़ा। असम राइफल्स तो गृह विभाग के निर्देश पर काम करता है। अब तो हालत यह हो गई है कि असम राइफल्स के जवान पर पुलिस और पुलिस पर असम राइफल्स के जवान सवाल उठा रहे हैं। क्या इस तरह से तीन महीने से सरकार वहां समाधान कर रही है? ये gauravgogoi के ही बयान है और मैं कोट कर रहा हूं। मैं पूछना चाहूंगा कि गृहमंत्री जी, आपने इक्यावन सदस्यों की कमेटी बनाई, कितनी बार वो कमेटी बैठी, वो असफल रही। गृहमंत्री ने कहा कि मैं पंद्रह दिन बाद आऊंगा, लेकिन नहीं गए। जब सस्पेंडेड इमरजेंसी ग्रुप यूकेएलएफ का चेयरमैन एसएस हाओकिप एफिडेविट में यह कहता है कि भाजपा ने दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार उन्नीस के चुनावों में उग्रपंथी संगठन का सहयोग लिया, ये लीगल डॉक्यूमेंट में लिखा है। ये है इनका राष्ट्रवाद जो देश की अखंडता के साथ खिलवाड़ कर रहा है। एनआरसी आज तक असम में लागू नहीं कर सके। सीएए की बात करते हैं, ऐसा माहौल वहां हुआ कि जापान के पीएम नहीं जा पाए। नगा पीस फ्रेमवर्क आठ साल हो गए, आज तक हमने नहीं देखा कि उसमें क्या हुआ है। गृहमंत्री नगा विधायक से अलग से मिलते हैं, मणिपुर कुकी विधायक से अलग से मिलते हैं। अलग-अलग क्यों मिलते हैं, एक साथ क्यों नहीं मिलते हैं, अलग-अलग मीटिंगें क्यों? ऐसे उत्तर पूर्वांचल की समस्या नहीं सुलझेगी। अगर आप समाज को जाति धर्म के नाम पर बंटवारा करेंगे, आपको साथ में लेना होगा। पहली बार हम देख रहे हैं कि दो राज्य असम और मिजोरम के पुलिस अफसर एक दूसरे पर गोली चलाते हैं। ये आपकी राष्ट्रीय सुरक्षा की नीति है। इसी को उजागर rahul gandhi ने किया था। इस सदन में चेतावनी दी थी कि आप उत्तर पूर्वांचल के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। उम्मीद है सरकार मणिपुर को लेकर उठ रहे सवालों पर भी विस्तार से जवाब देगी। विपक्ष के नेता भी मणिपुर पर बोलने उठे तो महंगाई से लेकर अन्य पहलुओं पर बात करने लग गए, जिस तरह से nishikantdubey और अन्य सत्ता पक्ष के सांसदों ने किया। उम्मीद है उन सवालों का जवाब भी मिलेगा। nishikantdubey ने जब बोलना शुरू किया तब वे गिनाने लग गए कि इंडिया गठबंधन में जो भी दल है उनके साथ congress ने क्या-क्या किया। जैसे डीएमके की सरकार को congress ने बर्खास्त किया, टीएमसी की सरकार के खिलाफ शारदा नारदा केस congress के समय किया गया, पर nishikantdubey यह बताना भूल गए कि इसी केस में टीएमसी सांसद मुकुल रॉय के खिलाफ सीबीआई की जांच चल रही थी, उन्हें टीएमसी से bjp में ले आया गया। क्यों लेकर आए? एनसीपी के बारे में nishikantdubey ने कहा कि सत्तर हजार करोड़ के घोटाले के आरोप congress के समय लगाए गए, हमने क्या किया? दरअसल वे बताना भूल गए कि उन्होंने क्या किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब अमेरिका से लौट कर आए तो भोपाल में कार्यकर्ताओं से कहने लगे कि एनसीपी ने सत्तर हजार करोड़ का घोटाला किया है। उसके कुछ ही दिनों के भीतर एनसीपी के अजीत पवार bjp सरकार में उप मुख्यमंत्री बना दिए जाते हैं। निशिकांत जी को याद ही नहीं आया कि उन्होंने क्या किया। अजीत पवार पर modi सरकार के समय ईडी ने केस दर्ज किया, संपत्ति जब्त की। अजीत पवार के सहयोगी उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और bjp के नेता भी उन पर हजारों करोड़ रुपए के घोटाले के आरोप लगाते थे, जेल भेजने की बात करते थे, उन्हें मुख्य उप मुख्यमंत्री बना दिया, ये किया। आखिर में nishikantdubey ने अपनी बात यह कहकर खत्म की। nishikantdubey को मैं कोट करता हूं, वे कहते हैं कि जितनी बहस होगी वो प्रधानमंत्री जी की नीतियों का चीर हरण करेंगे, जैसे द्रौपदी का चीर हरण हुआ है। जब द्रौपदी का चीर हरण हो रहा था तब भीष्म पितामह, कृपाचार्य, द्रोणाचार्य, धृतराष्ट्र, जयद्रथ, चाहे वो युधिष्ठिर हो चाहे वो अर्जुन हो, सभी मौन धारण किए हुए थे। आज यदि प्रधानमंत्री जी का, गरीब के हितैषी का चीर हरण करेंगे तो जिस तरह से ना धृतराष्ट्र बचा, ना दुर्योधन बचा, ना भीष्म पितामह बचे, ना अर्जुन बचा, ना युधिष्ठिर बचा, आप में से कोई नहीं बचेगा। 2024 में आप में से कोई वापस नहीं आएगा। हम 400 सीटों के साथ वापस आएंगे। ये nishikantdubey का बयान है। नवीन पटनायक की पार्टी बीजेडी ने अविश्वास प्रस्ताव का विरोध किया। बीजेडी सांसद पिनाकी मिश्रा ने कहा कि congress कहती है कि प्रधानमंत्री सदन में नहीं आते हैं, उन्हें आकर बोलना चाहिए। कायदे से किसी भी सांसद को यही कहना चाहिए कि प्रधानमंत्री को सदन में आना चाहिए और बोलना चाहिए। लेकिन बीजेडी सांसद पिनाकी मिश्रा ने कहा कि देश में प्रधानमंत्री जैसा वक्ता नहीं है। वे जब बोलते हैं तब congress की कंपकपी छूट जाती है, या जानते हुए भी congress उनसे बोलने की मांग करती है। मगर पिनाकी मिश्रा भूल गए कि देश के सबसे बड़े वक्ता और प्रधानमंत्री ने 9 साल में एक भी लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है।
वे प्रधानमंत्री के समर्थन में तर्क देते देते उस जमीन पर चले गए जो फिसलन भरी थी। पिनाकी मिश्रा महिलाओं को नंगा घुमाने के वीडियो पर बोलते समय रवांडा से लेकर सर्बिया चले गए और बताने लग गए कि जहां भी इस तरह की हिंसा की घटनाएं हुई हैं, टकराव की घटनाएं हुई हैं, ऐसा होता रहा है। ऐसा लग रहा था कि सांसद महोदय उस वीडियो को सामान्य घटना की तरह पेश कर रहे हैं, जिसे देखकर खुद प्रधानमंत्री विचलित हो गए थे और उन्होंने 30 सेकंड का 30 सेकंड का बयान दिया। मगर पिनाकी मिश्रा कहते हैं कि हमने ये सब अफ्रीकी देशों में देखा है, रवांडा में हुतु और तुत्सी के बीच देखा है, बुरुंडी, सर्बिया, बोस्निया हर्जेगोविना में देखा है। यह हमारी राजनीति और समाज में होता रहा है। बताइए, मणिपुर की तुलना वो रवांडा से करने लग गए। मणिपुर किस देश में है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश के प्रधानमंत्री हैं? इस तर्क के साथ पिनाकी मिश्रा महिलाओं के आरक्षण की मांग की तरफ प्रस्थान कर जाते हैं। वीडियो के मसले पर पिनाकी मिश्रा ने जिस तरह से सरकार का बचाव किया है, वैसा बचाव तो खुद सरकार ने भी अपना नहीं किया होगा। इसी मसले पर सुप्रिया सुले का भाषण भी आप सुनिएगा। इस बहस के दौरान विपक्ष सरकार से सवाल करता रहा, सत्ता पक्ष के दावों को चुनौती भी देता रहा।
Shameful blunders in Manipur of the state government. And I demand that just today after this, the chief minister must resign. How can you allow this? Sir, how this is? People dead, 179. People displaced, 60,000. Relief camps, 350. Still in camps, 40,000 people. Houses burnt, 3,662. Religious places burnt, 321. Companies by central, the companies of central force deployed, 161. And cases of rioting, murder, rape, 10,000, sir, 10,000 se zyada. Have we become so insensitive? This is the problem with this government. And
Maharashtra के कल्याण से शिवसेना सांसद श्रीकांत शिंदे ने हनुमान चालीसा ही पढ़ दिया। श्रीकांत शिंदे के पिता एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं। congress नेता जयराम रमेश ने मोदी सरकार के मंत्री किरण रिजिजू को चुनौती दी है। कहा है कि किरण रिजिजू ने लोकसभा में कहा है कि प्रधानमंत्री ने अपने मंत्रियों को निर्देश दिया है कि हर पंद्रह दिन में किसी को पूर्वोत्तर जाना है। इस पर जयराम रमेश ने उनसे पूछा है कि पिछले संतानवे दिनों में कितने मंत्रियों ने पूर्वोत्तर का दौरा किया है, इसका डिटेल वे सामने रखें, उन्हें चुनौती देते हैं। यही नहीं, राज्यसभा में विपक्षी गठबंधन इंडिया ने केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का नोटिस दिया और पूरे दिन के लिए सदन का बहिष्कार किया। जयराम रमेश ने ट्वीट किया है कि पीयूष गोयल ने आपत्तिजनक टिप्पणियां की हैं, उन्हें माफी मांगनी होगी। उधर लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर बहस चल रही है। इतिहास से लेकर वर्तमान के किस्से बताए जा रहे हैं। इस बहस में मणिपुर एक छोटे स्टॉपेज की तरह आता है।
जैसे ही विपक्ष से बहस की माइक bjp के पास जाती है, अतीत से लेकर वर्तमान तक सब आ जाता है, मणिपुर नहीं आता है। नमस्कार, मैं ravish kumar.